शालिनी बहुत खुश थी और अपने पसंद का गाना गुनगुना रही थी। तभी शेखर घर आ गया और बोला, आज बहुत खुश हो? शालिनी ने शेखर की तरफ देखा और मुस्कुराकर बोली, मैं अपनी माँ के पास जा रही हूँ, इसलिए बहुत खुश हूँ। जैसे तुम अपने मायके जाने के नाम पर चहकने लगते हो। शेखर बोला, कब का प्रोग्राम है मैडम का? तो शालू बोली, परसों जाऊंगी। अच्छा सुनो, शाम को बाहर जाते समय पैसे निकलवाते लाना। जैसे ही शालिनी ने बोला, शेखर तुरंत बोल पड़ा, क्यों, पैसे क्या करने हैं? शेखर का सवाल सुनते ही जैसे शालू के मूड की ऐसी की तैसी हो गई। क्यों का मतलब? शालू ने पलटकर पूछा। अरे स्वीटहार्ट, मेरा मतलब मायके जा रही हो तो पैसों का क्या करोगी? तुम्हारी मम्मी तो बेटी के घर से कुछ लेती नहीं, जो बेटी का दिया कुछ नहीं लेते तो फिर पैसे का क्या करोगी? शालिनी को शेखर की इन चिकनी चुपड़ी बातों पर बहुत गुस्सा आया और शेखर की बाहें जो उसने बहलाने के लिए शालिनी के गले में डाली थी, उन्हें झटकते हुए शालिनी तुरंत बोली, चलो रहने दो, मत निकलवाना पैसे। मैं एक काम करूंगी, जो भी खर्चा होगा पापा से ले लूँगी और कहूँगी थोड़े बहुत शेखर के लिए भी दे दो। और ऐसा कहकर वह किचन की तरफ चली गई। ऐसा सुनकर तो मानो शेखर के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई और वो शालिनी के पीछे पीछे भागा और बोले, ये क्या कह रही हो तुम, पागल हो गई हो क्या? मुझे क्या कमी है जो मैं उनसे पैसे लूं? शालिनी ने दाल का कुकर गैस पर चढ़ाया और मन ही मन सोचा कि शायद अब उसकी दाल गल गई है, तो पीछे मुड़कर बोली, यही तो मैं कह रही हूँ कि तुम्हें क्या कमी है जो तुम उनसे खर्चा करवाने की बात कह रहे हो। मैं तो बस, मैं तो बस क्या? शेखर ने शालिनी की तरफ मुंह घुमाते हुए कहा, वैसे तुमसे जो पैसे मांग रही थी वो तुम्हारे घर की शॉपिंग करने के लिए ही मांग रही थी। शालिनी ऐसा कहकर वहाँ से चल पड़ी। तो शेखर ने पूछा, कहाँ चली? तो शालिनी ने बोला, मैं घर पर फ़ोन करके मना करने जा रही हूँ कि इस बार शेखर का हाथ थोड़ा तंग है तो मैं नहीं आ पाऊँगी और अब मैं वर्क फ्रॉम होम जैसे ऑनलाइन कोचिंग की तरह कुछ शुरू करूँगी और अपने पैसे से खर्चा करूँगी। अब तुम हद पार कर रही हो शालू। नहीं शेखर, हद तुमने पार की है। तुम ये सोच भी कैसे सकते हो कि जिस पिता ने दहेज में मुझे इतना कुछ दिया है, मेरा घर आज सजा हुआ है, वो मेरे छोटे मोटे खर्चे से कतराएंगे? लेकिन अब वक्त आ गया है अपनी काबिलियत साबित करने का और अपने दम पर कुछ कर दिखाने का। अब मैं क्यू मैथ के ज़रिए बच्चों को पढ़ाऊंगी और अपनी इनकम बनाऊंगी। तो अब मैं मायके नहीं जाऊंगी, तू देखते रहियो। शालिनी ऐसा कहकर शेखर को चिढ़ाकर वहाँ से चली गई और शेखर वहीं खड़ा उसके बारे में सोचता रह गया। इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। कहानी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.